तो दोस्तो सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल फो लेटेस्ट टेकनोलोजी वीडियो के लिए एंड जोइन टेलीग्राम गूप फो लेटेस्ट टेक न्यूज एंड अपडेट्स तो दोस्तो मेरा नाम है रोही तो आप देख रहे हैं वाइटी आटेक तो यह पहले मैंने आपके लिए एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको दिखा दिया था कि आप अपने डिवाइस का बूट लोडर कैसे अनलॉक कर सकते हैं पर दोस्तो वहाँ पर आपको 168 आव बूट लोडर को अनलॉक करने वाले हैं तो यहाँ आप देख सकते हैं मेरा फोन फूली ओन है और यहाँ पर सम काड? aa बिवाइस में है और वाइफा यहाँ पर ऑफ है तो यहाँ पर दोस्तो आपने क्या करना है? यहाँ पर आपने सीधा MI account में जाना है तो यहाँ पर वह अगर आपको फिर से 168 आवर्स का टाइम बताएगा अगर आपने नहीं किया है तो यहां पर आपका बैकाप अन होना चाहिए एक बार फिर से बैकाप ले लीजे ताकि आपके सिस्टम को पता चल जाए कि आपका डिवाइस अभी भी लॉगड इन है पर ज़्यादा ज़रूरत इसकी नहीं पड़ती है तो यहां पर आपने जाना है तो आपको मैं ड्वेलपर ऑप्शन में दिखा देता हूं हमारा जो ओ पर पावर बटन और वोल्यूम डाउन बटन को जो है इकठे दबाना है ताकि आपका जो डिवाइस है वो फास्ट बूट में चला जाए तो यह अगर आपका डिवाइस कनेक्टिड नहीं होता है पीसी के साथ तो लिंक ड्राइवर का मिल जाएगा तो आप वहां से कर सकते है इंस्टोर कर लिजे अबीडी ड्राइवर्स तो यहां पर आप देख सकते हैं आपको कुछ इस परकार का अनलॉक टूल मैंने जो पिछली बार आपको दिखाया था देखने को मिलेगा तो आपने अगरी करके फिर से एक बार इसे उपन कर लेना है और यहां पर आपने अ बैक अप जरूर लीजेगा पिक्चर वीडियो आपका जो भी है बैक अप आप योर ड्वास क्योंकि सब कुछ दिलीट यहां पर हो जाएगा तो यह आपको वोनिंग भी देगा कि आपका सब कुछ डिलीट हो जाएगा और आपका अब जो डिवास है से क्यूर नहीं तो यहां पर थोड़ा सा टाइम लगेगा और आपका जो डिवाइस है 100% दोस्तों अनलोक हो जाएगा without any problem आप देख सकते हैं हमारा जो डिवाइस है अब अनलोक हो चुका है तो आपने simply reboot अपना डिवाइस कर देना है already reboot हो रहा है तो यहां पर आप देख सकते हैं तो इस परकार से दोस्तों आपको कोई इशू नहीं आएगा आपके डिवाइस में डिवाइस को अनलोक करने में तो यहां पर मैं आपको fully दिखा देता हूं मैंने अपना phone जब fully power on तो नहीं sign in कर लिया है तो यहां पर जाकर एक बार फिर से 10 बार यहां पर दबा देते हैं ताकि developer option खुल जाए और यहां पर अगर हम developer option में जाते हैं नीचे additional settings में developer option में तो यहां पर नीचे आपको देखने को मिल जाता है अब आपका जो device है unlocked है तो यह यह सारी information थी यहां पर device unlocking के बारे में तो यह आज के लिए बस इतना ही